आपके साथ मैं हुरीना पंचंग के नुशा राज गुरुवार कुछ इस्ट मास के क्रिश्म पक्ष के एगादर्शी के दिदी के आज के दिन विशेश है आज अपरा एगादर्शी का वृत है आज चंद्रवामीन राशी में गोचर कर रहा है आज रेटी नक्षटर आज के कैसा रहेगा ये जानते हैं आज आपरा श्रवी का राशी फल में इस राशी आज के दिन रूची के कामों को करना चाहिए ऐसा करने से अच्छा महासूस करेंगे तो वहीं दूसरे मन का विचलान भी दूर होगा सकरात्मा को जानुभाव करेंगे बॉस की और से सराना पास घर के बिजडी से समधित कामों में लापरवाही ना परते जो भी काम है उनने तुरण तो दुरूस्त करा ले ताकि कोई गड़बड़ी ना रहे वरिश राशी आज के दिन मासिक तोर पर संतुलित होना आतियावश है कि पुराने लोन को लेकर आप परेशान हो सकते हैं तो उन्हें खतम कर पाने में सफल भी होंगे आज़ाब आफिस में वातपूर मिटिंग को लेकर सजग रहना चाहिए जो भी पूछा जाया उसका उचे तुतर दे आने ता बहुत नाराज हो सकते हैं सोने चांदी के वैपारी कुछ परिशान नजर आएंगे धिंदे में उच नीच के लिए है तो हमेशा तयार रहना पड़ता है पैरों में दरदर सुजन होने की आशंका है यदि हो तो इग्नोर ना करें और डॉक्टर के पास जाकर सलाले बड़े भाई से कहा सुरीएं की आशंका बनी हुई है विवादों को अज के दिन गुपति शत्रों से साफधान रहना होगा अपने बीच में ऐसे चिपे शत्रों के पहचान का प्रयास करें नई नोकरी की तलाश कर रहे हैं तो सफलता मिल सकती है अनुकूल समय में प्रयास करना बहतर होता है वियापारियों की मान पूतिस्ठा में रधी होगी हो सकता है कोई अवाड भी मिल सकता है इसका लाब सदय कारबार की बढ़ उत्री में मिलता है यवाँं को मानसिक यह आपको लक्षे तक पहुचाने में मदद करेगी स्वास्त में थोड़ी नर्मी चल रही है अधिक काम करने के बज़े थोड़ा अराम भी करें अपनों से मंचाहा उपार भी मिल सकता है करक राश्य आज के दिन यारी दोस्ती देख सुनकर ही करनी चाहिए ऑफिस में प् आए तो बहतर होगा साथ ही नश्य बाजियों के संगत तो बिल्कुल भी ना करें बच्चों को बहुत आधिक आइसक्रीम और कोर्डिंग से दूर रहना चाहिए गला खराब होने की आशंका है परिवार का पूर्ण सायोग प्राक्ट होगा किसी सम्मारों में शामिल होने स से परिवार का प्रेम भी और पढ़ेगा सिंग राशी आज के दिन सभी के साथ विनरम सभाव रिष्टों को मजबूत बनाये करें पैच रिष्टों को मजबूत करेगा ऐसे में अपने सभाव के विनरमता को बनाये रखें नौकरी पेशा से जुड़े लोगों को कामों के मजब से अच्छा परिणाम देंगे नए कारबार के शुड़ात करने वाले वया कर रहे लोग लाप कमाने के लिए बनापना अनके कोई काम नहीं करना है हेल्थ को लेकर इस राशी के व्रिदों को स्वास्त सम्बंदी वरिशन्या हो सकती है पहले से इस सतर खोकर इसको ठी चुड़त से निप्टा है निसंदे सफलता मिलने नोकरी की तैयारी में तनमंद से लगे रहे सफलता की आसाथ है समाने के अन मजबूत रखने की ज़रते कारबारियों को आर्थिक नुकसान हो रहा है तो परेशान नहों इसी सिर्य से निजात पाने के लिए रास्ते भी ब मज़ते हुए तनाव से बचे किसी की मदद का मौका मिले तो हाथ से ना जाने दे अपनी सामरते के अनुसार मदद करें इस राशी के लोगों को हाथ आए काम के साथ ही पैंड अपने पैंडिंग काम भी पूरे करने होंगे व्यपार के मुनाफ़े के चक्कर में अधिक निव थोड़ी मस्ती करिए आज जीविका के शेतर में नए शोत मिलते नजर आएंगे बिना आलस किये रास्ते पर चलते रहें व्यपार में नुकसान ठाना पड़ सकता है व्यपार में कभी नफ़ा तो कभी नुकसान चलता ही रहता है युवाओं को अच्छा भी रुकाउटों को सामना करना पड़ सकता है लेकिन उसको दूर करते हुए आगे बढ़ते जाए खान पान में संतुलन बनाये रखे पेट खराब होने की आशिंका है बासी भूजन तो इस मोसम में कते ही ना खाये धनुराश्य आज कि दिल मीठ्या बनाकर भगवान को भोग लगाया और उ जा रहा है तो उसे यूही ना जाने दे बलकी चोटों मोटे बदलाव करें मुनाफिक हमाई डिहाइड्रेशन होने की आशंका है ऐसे में खान पान को संतुलित करें परिवार में काम ना बन पा रहा हो तो वरिष्टे जनों से सलारी रास्ता निकलेगा मकर राशी आज के दिन मकर राशी वाले उर्जा को क्रोध में परिवर्थिंत होने ना दे इस उर्जा को उप्योग कर कुछ क्रेटिव काम में करें तो अच्छा रहेगा ऑफिस में सागर्मियों के साथ कंपेटिशन अधिक रहेगा आपको अपने स्ट्रेश चितर शिद्द करनी होगी कारो परिवर्थिंत हो सकती है घर में किसी अपने का आगमन होगा जिससे आप मन में याद कर रहे थे जिससे परिवार में खुशियां विखरेंगी कुम्ब राशियात संगती के विगड़ने के आसार नजर आ रहे हैं इस पर ध्यान दे वहीं दूसरे और सच्छंग करना आपक आपको अच्छे परिणाम देगी हेल्थ में जो लो कुछ समय से माइगरीन को लेकर पीड़ित थे अब उन्हें आराम मिलने की पूरी उमीद है मातापिता की जरूरत तों का ध्यान रखें उनकी आवशकता की जानकारी कर उसे पूरा करें मीन राशी आज के दिन अधिक महनत करेंगे तभी अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे कहावत भी है कि जितना को डालो उतना ही मीठा होगा निर्णा लेते समय सभी के विचारों को ध्यान में रखें नौकरी पेशा से जुड़े लोग प्रबंदन शुमता पर ध्यान रखें सभी कारें सुचारों रूप से चलते रहने चाहिए प्लास्टिक का कारोबार करने वाले वैपारियों को बड़े सौधे करने का अफसे मिलेगा तो वहीं तैयारी रखें और स्टॉक भी पीछे ध्यान रखें स्वास्त में बेवज़त चिंता को पीछे करना होगा इस राशी की वरिद महिलाओं को स्वास्त को लेकर सचित रहना है उनकी कविद बिगड़ने के आशिंका है नए रिष्टों को लेकर अभी कुछ समय आपको भी रुकना चाहिए अगर आपको हमारी एचान कर अच्छी लगी हो तो कामन्ट करकर जबर बताएं वीजियो को पार्णे के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें साथ ही वेल आइकन दबारा ना पूलें